Hello, good morning, Modern Star. How are you? I hope you are fine. Today I will teach you maths. अभी हम मैथ पढ़ेंगे। मैथ की बुक अपनी ओपन कर ली। अपनी मैथ की बुक ओपन करिए और पेज नंबर सिक्सटीन निकालिए। पेज नंबर सिक्सटीन। तो अभी हमने नंबर पढ़ा one to nine. One to nine अभी इसके पहले हम बुक में आप कर चुके हैं। तो आज क्या पढ़ेंगे? आज हम पढ़ेंगे concept of zero. Okay, meaning समझ रहे हैं सब लोग? जीरो का कॉन्सेप्ट आज बताएँगे आपको। जीरो का मीन्स क्या होता है, हैं? जीरो मीन्स तो वो आपको बताएँगे। यहाँ देखिए क्या लिखा है, सनी हैज़ टू काइट्स। ये बच्चा जो है इसका नाम सनी है। सनी के पास कितने काइट हैं? Two kite. ओके, अब यहाँ देखिए क्या है, he gave one kite to his friend. उसने एक काइट अपने फ्रेंड को दे दिया। तो अभी उसके पास कितना काइट बचा? वन बचा ना, टू काइट्स था उसके पहले उसके पास। उसके बाद वन काइट जो है वो अपने फ्रेंड को दे दिया, तो उसके पास बचा वन काइट। तो फिर यहाँ क्या लिखा है, another kite, another kite fly away from his hand. जो काइट उसके पास बचा हुआ था वो उड़ गया। फ्लाई मीन्स उड़ना होता है। तो उसके हाथ से वो काइट भी, एक काइट वो अपने फ्रेंड को दे दिया और एक काइट जो है उसके हाथ से आसमान में उड़ गया। यहाँ क्या लिखा है, now Sunny has no kite. इस समय सनी के पास एक भी काइट नहीं है, तो जीरो काइट बचा ना, उसके पास कुछ भी नहीं बचा। तो अभी ये क्या है, यहाँ देखिए क्या लिखा है, नाउ ये now there is no kite in his hand. उसके हैंड में एक भी काइट नहीं है, जीरो है। ओके, तो we can say that. Okay, फिर यहाँ देखिए क्या है, there are zero kite in his hand. तो पूछा जा रहा है आपसे कि उसके हाथ में कितना, दो काइट था उसके पास, एक अपने फ्रेंड को दे दिया, एक उसके हाथ से उड़ गया, तो उसके पास कितना बचा, जीरो बचा। तो यहाँ पर जीरो आपके लिखा हुआ है। This is read as zero. तो अभी हम क्या पढ़ेंगे, जीरो का read. We write this as zero. Okay, Z E R O Z, zero की स्पेलिंग, और यहाँ आपका जीरो ये बना हुआ है। ये आप समझ में आया आपके? तो अब इसके बाद हम पेज नंबर सेवनटीन खोलते हैं। अब यहाँ पर आप देखिए, कि यहाँ पे ये ऊपर आपके ये बर्ड बनी हुई है ना, तो कितने हैं? One two three four five six seven eight nine, nine है। यहाँ पे एक एंड is one यहाँ अलग है। फिर नीचे आ गया आपका one two three four five six seven eight nine ten. अब नाइन में अगर वन को हमने जोड़ दिया तो कितना हो गया? टेन हो गया। ओके, यहाँ आपका लिखा हुआ है nine and one में टेन। नाइन और वन मिला के क्या हो बनता है? टेन बनता है। ओके, फिर यहाँ आपका क्या है? There are two digit in ten, these are one and zero. Two digit digit से आपका टेन बनता है, वन और जीरो से। One stand for ten, zero stand for one. तो वन क्या होता है? टेंस होता है और जीरो वन होता है। ये आपका वन हो गया टेंस, ये जीरो हो गया वन। वन और जीरो मिला के क्या बन गया? नाइन में वन जोड़ेंगे तो क्या हो जाएगा? टेन हो जाएगा। अगर नाइन टॉफ़ी आपके पास है उसमें एक और ऐड करोगे तो कितना हो जाएगा? टेन हो जाएगा। समझ में आया? तो यहाँ आपको, यहाँ आपको इसके बॉक्स के अंदर टेन टेन लिखना है। अब जीरो का सब लोग समझ गए ना, और ये टेन टेन इसके आगे ये टेन, ये पेंसिल चलानी है आपको। ओके, इसके बाद से आप होमवर्क आज करेंगे, आप टेबल लिखेंगे आज। ओके, टू की टेबल लिखेंगे और लर्न करेंगे। टू की टेबल लिखेंगे और लर्न करेंगे। ओके, समझ में आया सबके? Thank you.